नमस्कार, जय हिंद। भारत तक देख रहे हैं आप और मैं हूं ऋषिराज। बात करेंगे कनाडा में हुए भारतीयों और खालिस्तानियों के बीच हुए झड़प की। दिवाली के दिन की यह घटना है जहां खालिस्तानियों ने खलल डाली दिवाली के कार्यक्रम में और उसका उन्हें मुंहतोड़ जवाब दिया गया है। इस पूरे घटना की तस्वीरें सामने आई हैं, जो तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा भी रहे हैं। यह घटना कैसे हुई है, क्या हुई है, खालिस्तानियों ने क्या कुछ किया है, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। यह घटना जो है वो 24 अक्टूबर के रात की है कि भारतीय समुदाय जो है कनाडा में दिवाली सेलिब्रेट कर रहा था और इसी सेलिब्रेशन के दरमियान जो है वो खालिस्तानी आते हैं और उधम मचाना शुरू कर देते हैं, जिसका करारा जवाब उन्हें वहीं मिल जाता है। तो ये खबर है कनाडा के ओंटारियो राज्य के ब्रैम्पटन शहर की, जहां भारतीयों और खालिस्तानियों के बीच बवाल हो गया। दिवाली की रात 24 अक्टूबर को भारत सहित दुनिया भर में सेलिब्रेशन चल रहा था। इसी दौरान कनाडा के ब्रैम्पटन में भी भारतीय समुदाय के लोग इकट्ठा हुए थे। वो दिवाली मना रहे थे, सेलिब्रेट कर रहे थे। तभी वहां पर एक खालिस्तानी गुट समर्थक आ पहुंचता है। भारतीय समुदाय खालिस्तानी गुट के लोग सेलिब्रेशन के बीच आमने सामने आ जाते हैं। तस्वीरों में देखकर आपको वहां की स्थिति का अंदाजा लग सकता है किस तरीके से दोनों गुटों के बीच वहां पर तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। भारतीय समुदाय के लोग इस दौरान भारत माता की जय, जय श्री राम के नारे लगाना शुरू कर देते हैं। विवाद के कई वीडियो सामने आए हैं जिसमें एक तरफ सेलिब्रेशन के दौरान भारतीय समुदाय के लोग हाथ में झंडा लेकर आतिशबाजी करते नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरे तरफ खालिस्तानी समर्थक हाथ में झंडा लेकर नारेबाजी कर रहे हैं। और इन्हीं सब हंगामे के बीच कनाडा की पुलिस भी पहुंचती है और किसी तरीके से मामले का बीच बचाव करने की कोशिश करती है। लेकिन इस पूरे झड़प के दौरान भारतीय समुदाय खालिस्तानियों पर भारी पड़ता हुआ दिखाई पड़ता है और जब भारतीय समुदाय के लोग खालिस्तानियों पर भारी पड़ते हुए दिखाई देते हैं तो फिर खालिस्तानी इसमें लोगों से उलझने की कोशिश करते हैं। लेकिन भारतीय समुदाय के लोग जो दिवाली मनाने वहां पहुंचे थे बहुत ही सूझबूझ का परिचय देते हैं और पूरे मामले में काफी संयम बरतते हुए खालिस्तानियों को नारेबाजी के साथ अपना करारा जवाब देते हैं। कनाडा में खालिस्तानी पहले भी इस तरह की हरकत करते रहे हैं। इसके पहले खालिस्तानियों ने ब्रैम्पटन के स्वामीनारायण मंदिर जैसे भारतीय मंदिर को तोड़फोड़ करने की कोशिश की थी, वहां तोड़फोड़ भी की थी। इस घटना को लेकर कनाडा की पुलिस अभी तक जांच पूरी नहीं कर पाई है, जिसके बाद भारत का कहना है कि कनाडा जो है वो एक तरीके से वोट बैंक के लिए कनाडा में मौजूद खालिस्तानियों ने 6 नवंबर को जनमत संग्रह का ऐलान किया हुआ है। हालांकि भारत सरकार इसको लेकर पहले ही आपत्ति जता चुकी है। जनमत संग्रह को लेकर भारत सरकार का साफ और सीधा कहना था कि यह भारत की अखंडता के खिलाफ है और भारत इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। भारत सरकार की ओर से यह कहा गया था कि कनाडा की जो मौजूदा सरकार है वो अपने वोट बैंक के लालच के लिए इस तरह की चीजों को खुलेआम छूट दे रही है ताकि उस तरह के जो भारत विरोधी गुट हैं उनका वो वोट प्राप्त कर सके। लेकिन खालिस्तानी चाहे कितना भी जोर लगा दे, उनका कोई भी मकसद जो है वो कामयाब नहीं हो पाएगा। खालिस्तान को जो है साफ तौर पर पाकिस्तान और आईएसआई का समर्थन प्राप्त है। यह हर किसी को मालूम है कि पाकिस्तान और आईएसआई भारत विरोधी गतिविधि में किस तरीके से संलिप्त रहते हैं। ऐसे में खालिस्तानी भारत के विरोध में जाकर किसी भी हद तक चले जाएं, लेकिन अंजाम जो है उन्हें ही भुगतना पड़ेगा, क्योंकि भारत का तो इससे बाल बाका भी नहीं होने वाला है। इस खबर में जो भी लगातार अपडेट्स आएंगे वो भी हम आपको बताएंगे, दिखाएंगे। देखते रहिए भारत तक।